चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें for latest updates.
Chinese made in China Pakistan stock exchange है, उसकी हर चीज चाइना की ओन्ड है। ये तो कोई बताए ना, मैं तो बलोच नहीं हूं, लेकिन क्योंकि मैं I am involved in the movement, I had to find out कि ये पूरी investment stock market Pakistan stock exchange की मेड इन चाइना है, ओन्ड बाय चाइना है, और वहां सारा ये जो सी पैक की कंपनियां काले धंधे कर रही हैं वो बीजिंग में नहीं हो रहा, वो कराची में हो रहा। हमारे ही शहर में, हमारे ही मुल्क में हमारा ही दुश्मन आके हमें लूट रहा है और हमारे लोगों को मार रहा है, और पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर कहता है ये सब इंडिया की हरकत है। देखिए ना, ये, ये या तो बहुत ही बड़ा इडियट है, क्योंकि 2009 में इसने एक ब्रिटिश कोर्ट में खड़े होके गवाही दी हरबियार मरी और फैज बलोच के केस में कि पाकिस्तान में इतना जुल्म हो रहा है बलोच बलोचों पे कि अगर मैं बलोच होता तो मैं भी हथियार लेके पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ जंग करता। ये इमरान खान के अल्फाज हैं, ये अभी दस साल पहले उसने बात की है, 2009 की शायद है ये, जो छपी भी है, जो मैंने इसमें रिप्रोड्यूस भी किया अपने कॉलम के अंदर, वो आज बात बैठ के बात कर रहा है कि ये सब ये सब हिंदुस्तान ने किया। हिंदुस्तान बेचारों को तो पता नहीं बलूचिस्तान शुरू कहाँ होता है, ख़त्म कहाँ होता है। जब बलोचों ने अपने आप को कहा दिल्ली में जाके 1947 में, एक तो पहले बलूचिस्तान आज़ाद कलात मुल्क अलग था, पाकिस्तान को उससे कोई वास्ता नहीं था, उनकी एम्बेसी कराची में थी और बलूचिस्तान का झंडा वहाँ होता था। जब इन्होंने कहा जाके कि या अबुल कलाम आज़ाद या कृष्णा मेनन या आला हज़रत जवाहरलाल नेहरू, हम आपके साथ मिलना चाहते हैं, तो लोगों ने कहा आपको तो उर्दू नहीं आती। ये I am eye and ear witness, Mir साहब की बात हुई है, बी एम कुट्टी भी थे वहां पे।
जी।
इनको ये तकलीफ थी, ये जो इंडिया के मुसलमानों के लीडर हैं, कि ये कहां से आ गया गंदबला, ये बलोची क्या जबान है। बिल्कुल जिस तरह हिकारत से उन्होंने बादशाह खान को और पश्तूनों को बिट्रे किया इंडिया कांग्रेस की लीडरशिप ने, कि बादशाह खान ने कहा कि हमें गीदड़ों के हवाले करके तुम जा रहे हो।
These were Ghaffar Khan words जो इसने बत्तीस साल पाकिस्तान में बंद रहा जेल के अंदर। मरते वक्त उसने कहा कि मैं इस गंदी ज़मीन पे दफनाओ भी नहीं, वो जलालाबाद जाके उसका जनाजा हुआ। तो जब इंडिया के पास बलोचिस्तान कह रहा है कि हम आपके साथ, हम इंडिपेंडेंट कंट्री हैं, we want to join you, आपके जो इंडियन मुस्लिम लीडरशिप थी, ताहिर गोरा साहब, उन्होंने ये खबर लीक कर दी पाकिस्तानियों को। और अब्दुल समद अचकजई जो एक पश्तून कांग्रेस की कमेटी के मेंबर थे, क्वेटा से लोकसभा के मेंबर थे, उनको भी ट्रे किया इंडियंस ने। और उसके दूसरे ही दिन पाकिस्तान की फौज ने कलात पे हमला किया। थोड़ा सा तो उधार इंडिया को भी देना है ना, वहां के भी बच्चों को पता चले ना कि क्या करतूत थे।
सर, इंडिया को तो समझ नहीं आई बलूचिस्तान की, लेकिन अब शायद समझ आना शुरू हो गई, मगर अब मामला बहुत आगे बढ़ गया। आपने अपने कॉलम में कहा कि अब बलूचिस्तान का असल दुश्मन शायद पाकिस्तान नहीं है जितना चीन है, और ची और चीन जो है इस वक्त अपने उस पूरे रीजन में अपनी बालादस्ती चाहता है, मगर इंडिया खटकता है, चूँकि इंडिया कोई छोटा मुल्क नहीं, छोटी पावर नहीं, पूरी दुनिया भी उसके साथ है और इंडिया खुद से भी, दुनिया ना भी उसके साथ हो तो बहुत बड़ी पावर है।
बिल्कुल ना।
तो ये जो ठीक है, तो लेकिन क्या
हाँ, वो मजे चखा देगा चीनियों को। इंडिया की फौज ने अपने बड़े स्टाइल में खामोशी से मारपीट करके वहां, हालांकि मुझे इस पर गुस्सा भी आता है, वो बड़े प्यार से तो थप्पड़ लगा के दफना टपा करे आराम से अपनी शाम को चाय पीते हैं, <laughs> चाहे उनके जनरल हो या सोल्जर हो। आप चीखते रह जाओ, सी कर देता वो कर देता, वो करना वरना सी वो कर देता।
जी राइट,
उनको चालीस पचास लोगों की सर घुमा के ना टूटियां बंद करके फेंक के आ गए। उनकी जगह अपनी है। देखिए, Indian army is a professional army, वो कोई इस्लाम की आर्मी नहीं है, ना कम्युनिज्म की आर्मी नहीं है, वो भारत देश की अपनी माँ के बच्चों हैं, उनको अपने जमीन से प्यार है, वो रोकेंगे। वहां तो नेपाल को लूट लिया चीन ने, वो बताइए। <laughs> हर जगह चीन जो है बर्बादी लाने पे तुला है। आप पेरू, साउथ अमेरिका में चले जाइए, उनके टीन के जो रिसोर्सेज थे उस पर सारा कब्जा किया हुआ। आप ट्रेड नहीं कर सकते जहां आपकी मुसीबत पड़ी। जब अमेरिका को वो तंग कर रहा है और ट्रंप नहीं ट्वीट कर रहा, उसने हमारे दो कैनेडियन को पकड़ के पांच छह सौ दिन हो गए हैं सॉलिटरी कंफाइनमेंट में बंद किया हुआ।
और रैंसम की तरह वो मुतालबा करता है कि मेरी
हमारा प्राइम मिनिस्टर अब भी बैठा हुआ है, उन्होंने कहा अरे यार चीन कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो <laughs> यार पिटाई ना हो जाए। <laughs> वो बिल्कुल इसी तरह की बात, कोई दिलेरी दिखाने के काबिल ही नहीं है। अच्छा, दिलेरी और सच्चाई को आजकल मेरे ख्याल है ये जो पॉलिटिकली करेक्ट लोग हैं ना, ये समझते हैं बेवकूफ़ी है।
ये कैसा बेवकूफ आदमी है, ये पुलिस के सामने जाके कह रहा था कि मुझे मारो। देखिए द पॉइंट, बट द सबसे डेंजरस है कि there are three nuclear powers involved, China, India and Pakistan.
right,
ये इतना सीरियस मामला है। ये आप देखिए कि दुनिया, जब हम ब्लैक लाइव्स मैटर की बात करते हैं, द रियलिटी इज कि पूरी दुनिया स्ट्रक्चर्ड है फ्रॉम द यूरोपियन पर्सपेक्टिव। आपके यहाँ अफगानिस्तान में कल कोई 10-12 लोग मरे, है ना? अगर ये पेरिस में मरते, आपका हर अखबार की टॉप न्यूज होती। अच्छा, पेरिस भी छोड़ दीजिए, अगर सिडनी ऑस्ट्रेलिया जो बहुत दूर है हमसे, वो भी टॉप न्यूज होती। लेकिन ये तो अफगान मर गए, ये चाइनीज ने मार दिया किसी और को। इंडिया की वॉर जो जो तसादुम हुआ हिंदुस्तान और चीन का, उसकी खबर ढूंढने के लिए हमें कहा किसी अखबार में कुछ नहीं था। क्यों?
कि वो यूरोप में नहीं हुआ।
ना, ਸਾਡੀ किस्मत ही खराब है।
अच्छा, लेकिन सर एक बात का क्रेडिट, बल्कि बहुत बड़ा क्रेडिट भारत को जाता है। वाकया होता है और उसके बाद भारत की जनता सड़कों पे निकल आती है और हुकूमत 59 ऐप्स को बैन कर देती है, जिस पे चीन ये कहता है कि ये इंटरनेशनल ट्रेड की वायलेशन है, वो बिल्कुल बौखला जाता है।
हम्म, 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 हम्म।
तो भारत तो खड़ा हो गया।
भारत के सरमाएदार अभी खड़े हैं चीन के साथ।
अच्छा, ये एक इशू है।
जब देखिए ना, ये बहुत बड़ा इशू है। हर मुल्क का सरमायादार अपने मुल्क का नहीं होता। पाकिस्तान इंडिया की जंगों में आपको याद होगा फ्लाइट ऑफ कैपिटल कैसे हुआ था। जहाज भर भर के सबसे बड़े बड़े जो पाकिस्तान के सेठ लोग थे उनका पैसा निकल गया था मुल्क से, हैं। बंगाल में यही हुआ। हर जगह इसराइल और ये मिडिल ईस्ट में जंग होती है तो सारे अरब सरमायाकार जो हैं वो अपना सामान लेके अपने अपने वीज़े लगा के, आपने आधा पाकिस्तान का जो वो है इंडस्ट्रियलिस्ट है उसके पास कैनेडियन पासपोर्ट्स हैं, सारे जनरल्स के पास भी हैं, तो वो तो निकल जाएंगे। इशू ये होता है कि इस वक्त इंडिया जब अपने टॉप बिजनेसमैन को बोलेगा, जो कॉर्पोरेट जायंट्स हैं, कि you will not trade with India, with China, खत्म। आप ये समझिए कि हिंदुस्तान में जो हमारे हिंदू भाई बुत पूजा वूजा करते हैं वो तक बन के आ रहे हैं चीन से। क्या इन हिंदुस्तान में नहीं बन सकता? उन्होंने ऐसा कब्जा किया मार्केट पे, क्या टेलीफोन वही बनाएंगे? अरे नहीं चाहिए आईफोन भाई, सैमसंग ले लो। सैमसंग तो बांग्लादेश में सारी रिसर्च डेवलपमेंट होती है, इंडिया में फैक्ट्री है उसकी, वो ले। एक सीधे तरीके से इकोनॉमिक वॉरफेयर में हर शख्स को आ जाना चाहिए। मुझे फोन नहीं मिल रहा है कोई नॉट मेड इन चाइना।
मुझे सारा बदलना पड़ेगा वो सैमसंग पे ये वो। बट आप सोचिए कि चाइना ने पिछले 20 साल में कैपिटलिज्म को यूज किया है कम्युनिज्म के बुरके के अंदर छुपा के, और सर यानी they completely made a joke out of communism by creating the industrial class that runs the country.